पुंछ के इलाके में एनकाउंटर को अब सत्रह दिन हो चुके हैं, लेकिन सत्रह दिन हो जाने के बावजूद भी सिक्योरिटी फोर्सेस को अभी तक कोई कामयाबी नहीं मिली है। नौ जवान शहीद हुए, दो जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान जख्मी हुए, आर्मी का एक और जवान जख्मी हुआ, लेकिन आतंकियों को अभी तक न्यूट्रलाइज नहीं किया गया है। इस समय की सिचुएशन ये है कि कोट भलवाल जेल से एक आतंकी को भाटादूरिया के जंगलों में हाइडआउट्स को आइडेंटिफाई करने के लिए ले जाया जाता है, लेकिन आतंकियों के साथ मुठभेड़ में उसकी भी मौत हो जाती है। इस समय भी यह एनकाउंटर चल रहा है। क्या कारण है कि एनकाउंटर खत्म होने का नाम नहीं ले रहा? क्या कोई स्ट्रैटेजी है कि इस एनकाउंटर को इतना ड्रैग आउट किया जाए? इसी पर बात करने के लिए मेरे साथ हैं डॉक्टर S.P.Vaid, जम्मू कश्मीर के पूर्व डायरेक्टर जनरल पुलिस, जिन्हें एक लंबा अनुभव है आतंकवाद के साथ लड़ने का। तो सबसे पहले डॉक्टर S.P.Vaid, यही कि सिचुएशन कितनी गंभीर है कि सत्रह दिन से एनकाउंटर अभी चल ही रहा है।
देखिए, ये सच है कि बहुत लंबा एनकाउंटर खिंच गया और जनरली दो तीन दिन से ज़्यादा एनकाउंटर नहीं लास्ट करता, लेकिन इसमें ये है कि इनिशियली जो एनकाउंटर हुआ उसमें जो कैजुअल्टी हो गई आर्मी की, जो इनिशियल सेटबैक हो गया, वो मैं समझता हूँ और कैजुअल्टी लेने का कोई मतलब नहीं बनता। और जो फौज स्ट्रेटजी बना रही है, wearing them out, tiring them out, I think that's the right strategy. उसके आफ्टर ऑल इनके पास एमुनिशन जितना भी लाया होगा लिमिटेड होगा, सस्टेनेबिलिटी के लिए खाना, बाकी चीज़ें, पानी की ज़रूरत पड़ती है, चाहे वो ड्रग्स भी लेते होंगे तब भी आदमी को सस्टेन करने के लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी होती हैं। तो आ, मैं समझता हूँ ये स्ट्रेटेजी बिल्कुल सही है कि और कैजुअल्टी नहीं ली जाए, क्योंकि ये बहुत एक डिफ़िकल्ट सा एरिया है, जंगल है, रॉक्स हैं, केव्स हैं और वो घात लगा के बैठे हुए हैं, और जो गार्डन लगा के आगे फौज चलती है या पुलिस सिक्योरिटी फोर्सेस चलती हैं, वो मूविंग ऑब्जेक्ट है, वो दिखता है। जो आदमी पत्थर के पीछे, रॉक्स के पीछे या केव में छुप के बैठा है वो नहीं दिखता है, और आ, आप उस वल्नरेबल वल्नरेबल होते हो, आपको ज़्यादा खतरा रहता है। तो चूंकि आपको ऐसे ऑलरेडी सेटबैक हुआ एक दो पहले जो एनकाउंटर हुए उसमें, तो मैं मैं समझता हूँ यही स्ट्रेटजी ठीक रहेगी कि इनको tire them out, wear them out, ताकि अल्टीमेटली वो बाहर निकलें। और ये भी मुमकिन हो सकता है, जैसे कुछ लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं कि कहीं वो निकल गए हैं, ये भी मुमकिन हो सकता है वो मारे गए हों, ये भी मुमकिन हो सकता है कि वो जख्मी हों। ये तो अब पता चलेगा जब एनकाउंटर कंप्लीट होगा, जब पूरा साइलेंट हो जाएगा, दोनों तरफ से गोली नहीं चलेगी, पूरा कॉम्बिंग होगा उस एरिया का वन बाय वन केयरफुली, ताकि और कैजुअलिटी ना हो। और उसके बाद पता चलेगा कि लाशें मिली, कितनी लाशें हैं, कितने टेररिस्ट हैं, कितने हथियार थे उनके पास, कौ, कौन सा एम्यूनिशन वो यूज़ कर रहे थे, कहाँ के रहने वाले हैं, क्या वो पाकिस्तानी हैं। जनरली अंदाज़ा यही लगता है कि वो इन्फिल्ट्रेटिंग ग्रुप है जो रिसेंटली आया हुआ है। तो आ, क्या वो बैटल हार्डन्ड टेररिस्ट हैं अफगानिस्तान, ये सारी बातों का खुलासा तभी होगा जब ये सारा ऑपरेशन कंप्लीट होगा। तो मैं समझता हूँ जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, इसमें धैर्य रखना चाहिए, ठंडे दिमाग से ऑपरेशन को कंप्लीट करना चाहिए और बड़े केयरफुली इसको कंक्लूजन तक लाना चाहिए और कैजुअलिटीज़ को अवॉइड करके।
डॉक्टर वैद, कोट भलवाल जेल में एक आतंकी उन आतंकियों के संपर्क में था, उसे वहां ले जाया जाता है हाइड आउट्स आइडेंटिफाई करने के लिए, मुठभेड़ में उसकी भी मौत हो जाती है। उसे आप कैसे देखते हैं, क्या ये सही स्ट्रैटेजी थी?
अब जो मौके पे अफसर थे उन्होंने क्या सोच के किया, मैं उनकी सोच नहीं जानता, लेकिन शायद मैं समझता हूँ उन्होंने कोई इंटरसेप्ट किया होगा जिससे पता चला होगा कि कोट भलवाल की जेल से कोई इनसे राब्ता रख रहा है और उसको लाया गया और उसको यूज़ किया गया, जिस तरह हम कहते हैं कैट ऑपरेशन, तो उसको यूज़ किया गया पहुंचने के लिए ये कहाँ पर छुपे हुए हैं ताकि इनको न्यूट्रलाइज किया जाए। तो एक किस्म से ठीक स्ट्रेटेजी थी, बट मुझे लगता है वो ज़्यादा होशियार रहे और उन्होंने उसी उसको ही मार डाला। तो लेकिन इसमें एक हैरानगी की बात ये भी है, एज ए पुलिस ऑफिसर मैं as former DGP I would take it very seriously कि कोट भलवाल के अंदर मोबाइल कैसे चल रहा है। कोट भलवाल के अंदर हार्डन्ड टेररिस्ट, हार्डन्ड क्रिमिनल्स रखे जाते हैं, तो वहाँ फिर किस तरह से मोबाइल अंदर जा रहे हैं जो बाहर के टेररिस्ट से कांटेक्ट कर रहे हैं। तो ये बात गवर्नमेंट को और एडमिनिस्ट्रेशन को और पुलिस को देखनी चाहिए कि जो जो टेररिस्ट डिटेन है उनके हाथ में सिम्स और मोबाइल्स कैसे आ रहे हैं, ये नहीं आने चाहिए। It's a security risk how somebody from the central jail in Srinagar और कोट भलवाल जेल इन जम्मू is able to communicate with the terrorist operating. तो ये इनफैक्ट ये चीज़ें पहले कुछ साल पहले होती थी, जब हमने क्रैकडाउन किया था सेंट्रल जेल श्रीनगर में और वैली के बाकी जेलों में और इवन कोट बलवाल में, और वो सारे उनके मोबाइल और सिम्स सीज किए थे। ये चीज़ दोबारा नहीं होनी चाहिए। और आज तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इतनी सपोर्टिव है कि आपको जो हार्डन टेररिस्ट हैं उनको देश के बाकी जेलों में भेजा जाता है। तो आज इस पर पूरी तरह से नकेल कसी जानी चाहिए। मैं समझता हूँ ये सिक्योरिटी रिस्क है, ये नहीं होना चाहिए।
वैद साहब, अभी तक कोई नंबर भी पब्लिक डोमेन में नहीं डाला गया है कि आखिर कितने आतंकी हैं जिन्होंने पुंछ में इन्फिल्ट्रेट किया है। तो क्या ये भी स्ट्रेटेजिक रीज़न है इसके पीछे भी कोई कि नंबर अभी तक पब्लिक डोमेन में नहीं डाला गया? क्योंकि ऑपरेशनल डिटेल्स नहीं शेयर की जाती, वो तो समझ में आता है, लेकिन आतंकी कितने हैं इसका नंबर भी ना बताया जाए, या फिर ऐसा है कि सिक्योरिटी फोर्सेस को अभी तक नहीं मालूम चल पाया है सत्रह इनकाउंटर सत्रह दिन के इस एनकाउंटर के बावजूद भी कि आखिर आतंकियों का नंबर कितना है?
मुझे लगता है पूरा नंबर शायद उनको भी मालूम ना हो, क्योंकि एग्जैक्ट नंबर तभी पता चलता है जब आपका ऑपरेशन कंप्लीट हो जाए। वहाँ कितनी डेड बॉडीज़ मिली, वो कहाँ के रहने वाले हैं, कहाँ के उनकी आइडेंटिटी क्या है, उनके जो भी पहचान उनसे मिलती है, हथियार कितने हैं, एम्यूनिशन कितना है, खाने का सामान कितना है, ये सारी चीज़ें जब ऑपरेशन कंप्लीट होता है और सभी लाशें बरामद होती हैं उसके बाद पता चलता है। लेकिन चूँकि अगर उस इलाके में कोई शेफर्ड हो, कोई बकरियां चराने वाला हो, कोई आफ्टर ऑल कहीं से तो इतला आई कि हमने ग्रुप देखा, तभी तो आपने ऑपरेशन लॉन्च किया। तो वो जो आपको पहली इंफॉर्मेशन आई उसने कुछ तो अंदाज़ा दिया होगा, सर चार लोग देखे, पांच देखे, छः देखे, आठ देखे। तो आ, मैं समझता हूँ रफ एस्टिमेट पता होता है कि कितने लोग हैं, क्योंकि आप ऑपरेशन प्लान उसी हिसाब से करते हो। अगर दो टेररिस्ट हैं, ऑपरेशन का प्लानिंग डिफरेंट होगा, अगर बड़ा ग्रुप है तो ऑपरेशन का प्लानिंग दूसरे किस्म का होगा। तो इसलिए इनिशियल रिपोर्ट्स सिक्योरिटी फोर्सेस या पुलिस के पास या आर्मी के पास क्या आई, ये उस पर डिपेंड करता है। आ, मैं उसका प्राइवी नहीं हूँ, लेकिन जो मुझे आ, लोगों से बात करके पता चला, वो कोई चार बोलता है, कोई पाँच छः बोलता है, तो ये पता चलेगा जब ऑपरेशन कंप्लीट होगा।
आपने आइडेंटिफिकेशन की बात की, एक और इंसिडेंट हुआ लगभग चार दिन पहले ही कि एक न्यूली फॉर्म टेरर ऑर्गेनाइजेशन ने एक वीडियो डाली, जिस वीडियो में they claimed responsibility for this encounter, for this जो गन फाइट हुई वहाँ पर, और साथ ही में उन्होंने फेक आईडीज़ डालकर और एक किट जैसी बनाकर उसकी वीडियो डालकर ये कहा कि कैजुअलिटी एक्चुअल में ज़्यादा है, कम बताई जा रही है। तो इस वीडियो का डलना, हालांकि बाद में आर्मी ने कहा कि प्रोपेगेंडा वीडियो है, इस वीडियो का डलना क्या ये सिग्निफाई करता है कि जो आतंकी अभी भी पुंछ के इन जंगलों में हैं, they are in direct contact with Pakistan, कि वहाँ से जो है कॉन्टैक्ट एस्टैब्लिश हुआ हुआ है, जिस वजह से ये वीडियो उसी टाइम पर डल रही है जिस टाइम पर एनकाउंटर अभी चल रहा है?
जी जी बिल्कुल, ये आज नहीं पहले भी देखने आया है, क्योंकि जो पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई है उसका एक प्रोपेगेंडा पूरी मशीनरी है, पूरा विंग है, उसका काम ही यही है। आईएसपीआर का प्रोपेगेंडा चैनल जो है वो, वो ऐसे वीडियोस अपलोड, उसको सीरियसली नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये प्रोपेगेंडा वारफेयर है, साइकोलॉजिकल वारफेयर है। तो वो ऐसा दिखाना चाहते हैं कि भारत की फ़ौज कमज़ोर है और वो बहुत बहादुर हैं। तो इन चीज़ों को ज़्यादातर आज, खासकर आजकल के ज़माने में, व्हाट्सएप के ज़माने में 90% वीडियोस फेक होते हैं। अभी मैं देख रहा था नानकाना साहब पे कोई अटैक हो गया, मैं जब चेक किया पुराना वीडियो है। तो ऐसा इन प्रोपागंडास में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि उनकी तो मंशा रहती है कि हमारा जो पूरे भारत में मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जाए, फौज का रुतबा कम किया जाए, फौज को बदनाम किया जाए, सिक्योरिटी फोर्सेस पुलिस को बदनाम किया जाए, ऐसा सही नहीं।
अब अगर देखें कि पुंछ में 17 दिन हो चुके हैं इस एनकाउंटर को भी, तो लॉजिस्टिकल सपोर्ट की अगर बात की जाए, क्योंकि कुछ लोगों को अरेस्ट भी किया गया लॉजिस्टिकल सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, क्या समझते हैं कि रजौरी पुंछ के ये जो इलाके हैं, जिन इलाकों में अक्सर कभी लॉजिस्टिकल सपोर्ट आतंकियों को मिलती ही नहीं थी, उन इलाकों में भी चाहे एक दो ही लोगों को पकड़ा गया है, लॉजिस्टिक लॉजिस्टिकल सपोर्ट का मिलना कितना सिग्निफिकेंट है? और इस समय भी अगर 17 दिन से इनकाउंटर चल रहा है, 17 दिन से अगर ये आतंकी सर्वाइव कर रहे हैं, कुछ तो सपोर्ट सिस्टम होगा जिस वजह से सर्वाइव कर रहे हैं, अगर कर भी रहे हैं तो।
देखो बेटा, ऐसा है कि ये फैक्ट है, रजौरी पुंछ हो या जम्मू का ये रीजन हो, आ, मैं इंटरनेशनल बॉर्डर की बात कर रहा हूँ, आप कठुआ, सांबा, अखनूर, ये सारा इलाका ले लो और रजौरी पुंछ का इलाका ले लो, ये by and large pro security forces, pro nation लोग हैं। और यहाँ मेजॉरिटी I think 99% लोग ऐसे होते हैं जो देश के साथ, सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ, लेकिन हम में कुछ ब्लैक शीप भी होते हैं, ऐसा नहीं है, बहुत सारे गलत लोग हैं।
इररिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन मैं कहूँगा वो हर धर्म के रहते हैं, जो स्मगलरिंग स्मगलिंग करते हैं, उनका प्रोफेशन होता है, उनका ये काम होता है, पैसे के लिए लालच में वो काम करते हैं। तो वो आपको गाइड्स, आपको ये सारी चीज़ें करने वाले, हथियार लाने वाले, ड्रग्स लाने वाले smuggler, inter border smugglers even इस बेल्ट में मिल जाएंगे, जो आ, सारा आप जो आई इंटरनेशनल बॉर्डर है। इस तरह रजौरी पुंछ में भी होगा। आ, स, आपने बिल्कुल सही कहा, सत्रह दिन सरवाइव करना कोई छोटा वक्त नहीं है। आपको अगर वहाँ टेररिस्ट है, उनको उनको पानी चाहिए, उनको हो सकता है पानी वहाँ झरने पास में हो जहाँ वो छुपे हैं, तो मैं नहीं जानता एग्जैक्ट वहाँ एग्जैक्ट क्या चीज़ है, लेकिन को कहीं टॉयलेट जाना है आपको, और दस चीज़ें इंसान को जो ज़रूरी होती हैं उसकी ज़रूरत पड़ती है वहाँ। इसीलिए मैं कहता हूँ कि इंटेलिजेंटली यूज़ करना चाहिए लोकल जो लोगों को। वहाँ बकरी चराने वाले हैं, शेफर्ड हैं, गुज्जर बकरवाल हैं, जो जंगलों में अपने जानवरों को चराते हैं, उनकी काफ़ी समय लगता है और देश का काफ़ी रिसोर्सेज लगते हैं एक फ़ौजी को तैयार करने के लिए। तो इस तरह की कैजुअल्टी और जो इनिशियली हो गई हो गई, लेकिन अब नहीं लेनी चाहिए और इसमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना चाहिए। आफ्टर ऑल अगर वो आ, पार से कम्युनिकेट कर रहे हैं तो हो सकता है वो यूज़ कर रहे हों वो चैट्स, वो चैनल्स जिनको इंटरसेप्ट करना मुश्किल होता है, जैसे व्हाट्सएप चैट हो गई, जैसे टेलीग्राफ हो गया, इस तरह बहुत सारे जो इंटरनेट पे चलते हैं उनको इंटरसेप्ट करना थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि उनकी टेक्नोलॉजी भी नहीं है, वो उनका इस्तेमाल करना चाहिए। ये सब देखना चाहिए कि क्या कम्युनिकेशन ये कर रहे हैं। उसके बाद मैं जैसे कहा कि लोकल रिसोर्सेज को यूज़ करना चाहिए जो उस इलाके में अपने जानवरों को चराते हैं, अदरवाइज जाते हैं, क्योंकि लोकल लोग टेरेन जानते हैं, लोकल लोग एरिया को जानते हैं, लोकल लोग एक एक पहाड़ी को, एक एक केव को जानते हैं, एक एक रास्ते को जानते हैं, तो उसका पूरा इस्तेमाल फ़ायदा लेना चाहिए। और आ, मैं समझता हूँ जो स्ट्रेटेजी है इसमें टाइम पे इतना घबराने की ज़रूरत नहीं। यहाँ सत्रह दिन हो गए और पाँच दिन लग जाएं, कोई बात नहीं, बट वेरी केयरफुली और हर प्रिकॉशन लेते हुए आहिस्ता आहिस्ता tire them out and advance in a way after getting a precise information and then strike.
17 दिनों की क्योंकि बात की तो 17 दिनों से जो रास्ता है, यानी कि जो नेशनल हाईवे है, उसे भी बंद करके रखा गया है, जिस वजह से आम लोगों को वहाँ पर बहुत दिक्कतें आ रही हैं। तो उसे कैसे देखते हैं आप कि क्या जिस तरीके से रास्ता बंद करके रखा है, जिस वजह से लोग परेशान हो रहे हैं, क्या ज़रूरी है इस समय उस रास्ते को बंद करके रखना या फिर कोई ऑल्टरनेट वाया मीडिया निकाला जा सकता है?
बिल्कुल निकाला जा सकता है। इनफैक्ट मैं समझता हूँ minimum inconvenience to the people, और आ, ये काम बेसिकली पुलिस को करना चाहिए। फौज ऑपरेशन पे फोकस करे, पुलिस का काम है कि किस तरह से डाइवर्ट किया जा सकता है ट्रैफिक को ताकि लोगों को इनकन्वीनियंस ना हो और बिना जो ऑपरेशन को डिस्टर्ब किए हुए हम किस तरह से लोगों को उनका अपना रोज़मर्रा का काम करने में मदद कर सकते हैं, चाहे कहीं से और उनको डाइवर्ट करना पड़े या अपनी निगरानी में उनको निकालना है ताकि वो कहीं कहीं ऑपरेशन में वादा ना करें। वो वो चीज़ें एक्चुअली उनका फ़र्ज बनता है लोकल पुलिस का, ट्रैफिक पुलिस का और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का।
वैद साहब, इस समय एडवोकेट अंकुर शर्मा जो जो जम्मू के चेयरमैन हैं, उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें बहुत सारे गंभीर सवाल इस पूरे पुंछ के एनकाउंटर को लेकर उन्होंने खड़े किए, जिसमें सबसे बड़ा सवाल यही पूछा गया कि क्या करगिल टाइप इनकर्शन पुंछ में हुई है। तो आपसे यही समझना चाहेंगे, क्योंकि आपका एक लंबा अनुभव है और आप इस एरिया को भी अच्छे तरीके से जानते हैं, कि क्या पॉसिबल है करगिल टाइप इनकर्जन पुंछ में बाटर दूरिया के इन जंगलों में होना, क्योंकि एलओसी से बताया जा रहा है 10-15 किलोमीटर की दूरी पर ये इलाके हैं, जंगल के इलाके हैं, तो क्या पॉसिबल है करगिल टाइप की इंकर्जन होना?
कारगिल एक वॉर थी। कारगिल एक पूरा एरिया को उन्होंने अंदर आकर उस पे कब्जा जमाकर जब फौज वहाँ सर्दियों में विड्रॉ कर जाती थी आउटपोस्ट से, तो उस एरिया को उन्होंने कब्जा करके वहाँ कंक्रीट बंकर्स बनाए थे। वो इस इलाके में मुमकिन ही नहीं है, यहाँ बन ही नहीं सकता। यहाँ एक ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ये बैटल हार्डन अफगानिस्तान के टेररिस्ट हो सकते हैं जो उन्होंने जो जिन्होंने वहाँ लड़ाई की हो तालिबान के साथ और उन ग्रुप को यहाँ इन्फिल्ट्रेट किया हो और उनको कुछ दिनों के लिए ये सामान सामान दिया हो और बोला हो कि जाके अंदर जाके इस जगह पे दिखाया हो कि यहाँ आप बैठ जाना, वहाँ आप। मैं जो मेरा एक्सपीरियंस बताता है, ये लोग इस नीयत से आते हैं देखो, वो जैसे सुइसाइडल ग्रुप आता है, आत्मघाती ग्रुप आता है या फिदाई आता है, तो वो वो कहता है मैंने तो मरना है, मैं मैक्सिमम डैमेज कितना कर सकूं फौज को या सिक्योरिटी फोर्सेस को, तो ये इस नीयत से आए हैं। अब उसमें उनका ओनली इंटेंशन इज कि मैं मैक्सिमम डैमेज, इन्होंने तो मरना है, वो आए ही मरने के लिए और ये मरेंगे अल्टीमेटली, लेकिन इनकी स्ट्रेटेजी को कामयाब नहीं होने देना है। इसीलिए मैं कह रहा हूं और डैमेज और कैजुअलिटी नहीं लेनी है, because फिर वो अपने मकसद में सही साबित हो जाएंगे। तो कैजुअलिटी मिनिमाइज करनी है, एनी फर्दर कैजुअलिटी। और इनको इन्होंने तो मरना ही है, तो मारे ही जाएंगे।
ये, ये भी सवाल पूछा गया कि 40-45 किलोमीटर के ही रेडियस के अंदर पुंछ की सिटी है और उससे कुछ ही किलोमीटर के रेडियस के अंदर बाकी भी स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट रोड्स। उनका सवाल है कि मुगल रोड है, भिम्बर दी गली है, डेरा की गली है, ये इलाके पड़ते हैं और 5-8 किलोमीटर के अंदर ही ब्रिगेडियर हेडक्वार्टर भी है, तो क्या स्ट्रेटेजिकली वो एक ऐसी लोकेशन पर बैठे हैं where if they have the upper hand तो वो बहुत डैमेज कर सकते हैं?
नहीं, नहीं, मैं इस पे उनसे सहमत नहीं हूँ। ऐसा ना ये कारगिल जैसी सिचुएशन है और ना ये ऐसा कोई वो है। हाँ, ग्रुप आया है, बट सी ये एक ऐसी लड़ाई है जिसमें कैजुअलिटी उनकी भी होती है, हमारी भी होती है। इसमें दोनों तरफ से वो नुकसान हो सकता है। और जैसे मैंने कहा, जो आदमी मरने मराने के लिए आया हो वो नुकसान तो करेगा ही। जैसे सुइसाइडल जब अटैक होते थे, फिदाई अटैक होते थे, तो वो तो मरने आया ही था, लेकिन वो नुकसान कर जाता था। संतरी को मार जाएगा, दो चार को और मार जाएगा, पांच सात को मार जाएगा। डिपेंड करता है कि आप उस वक्त कितने अलर्ट हैं, उस पर डिपेंड करता था आपका कैंपस, कैंप जो है सीआरपी का, पुलिस का, आर्मी का, आप कितना, आपका संतरी कितना अलर्ट है और पहला इनिशिएटिव किसके पास है। जैसे इन्होंने इनिशियल कैजुअलिटी पांच फौजी शहीद कर दिए, तो वो एक इनिशियल वो फायर फाइट थी। अब जब आप मूव कर रहे हैं और वो छिपा हुआ है, वो घात लगा के बैठा हुआ है, तो कैजुअलिटी होना कोई वो, वो ठीक बुरा लगता है, ये ये किसी भी देशवासी को बुरा लगा होगा, लेकिन कैजुअलिटी जो है ये ऐसे ऑपरेशन में होना मैं कोई वो नहीं समझता।
बट आइंदा के लिए होशियार रहना। ये जब आप समझते हैं दुश्मन किस इरादे से आया और दुश्मन की नीयत क्या है, फिर जो भी प्रिकॉशंस लेने हो बहुत जरूरी है। अगर आपको याद होगा गोल्डन टेम्पल का ऑपरेशन, जो केपीएस गिल साहब जब डीजीपी थे, मरहूम केपीएस गिल आज नहीं वो जिंदा है, ब्लैक ब्लू थंडर के कुछ क्या नाम था उसका, blue blue star was first, KPS Gill के टाइम पे था, ब्लैक थंडर या कुछ था। वो उस ऑपरेशन को अगर आप याद होगा, जो टेररिस्ट अंदर थे तो उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी ऐसी ही स्ट्रेटेजी फॉलो की। उन्होंने कहा इनका अंदर सब जाना बंद, खाना पीना सब कुछ बंद। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने वहां डेसिक्रेशन की, होली प्लेस की, और अल्टीमेटली वो बेयर आउट हुए, टेयर आउट हुए, मारे गए। तो I think that is the right strategy when you know they are in your area. कहाँ जाएंगे? सत्रह दिन नहीं सताइस दिन हो जाएंगे, फिर क्या होगा, जाएंगे किधर? तो कार्डन नहीं तोड़ना, कार्डन नहीं, कार्डन को कंटिन्यूसली मेंटेन रखना चाहिए ताकि निकल ना पाए। निकलेंगे तो वो हमारी नलायकी होगी। उनको निकलने नहीं देना है, उस एरिया को घेर के रखना और टीयर देम आउट, कब तक सस्टेन करेंगे और अल्टीमेटली एलिमिनेट करना। ये if I am in charge of this operation I will do this.
वैद साहब, आर्मी चीफ भी जो है वो पुंछ के दौरे पर पहुंचे, बताया जा रहा है कि उन्हें भी ब्रीफ किया गया एंटायर सिचुएशन के बारे में, लेकिन उनको लेकर भी ये सवाल खड़ा किया गया है कि he came but he went tight lipped from there, he did not make any statement. Do you think कि वो भी स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट था कि वो कुछ ना कहें ऑपरेशन के बारे में? तो उन्होंने कुछ कहा ही नहीं, बाकी सिचुएशन के बारे में भी उन्होंने कोई बयान नहीं दिया जब वो गए।
मैं समझता हूँ आर्मी चीफ को नहीं जरूरत नहीं बोलने की, जो ऑफिसर मौके पे है उसको बोलना चाहिए। आर्मी चीफ को क्यों बोलना है? आर्मी चीफ बहुत बड़ा आदमी होता है, वह पूरे कंट्री के लिए होता है। आर्मी चीफ को बोलने की जरूरत नहीं है। जो वहां मौके पे ब्रिगेडियर साहब हैं, जो, जो कमांडिंग ऑफिसर हैं, जो जीओसी हैं, बहुत सारे सीनियर ऑफिसर हैं, जीओसी काफ़ी सीनियर ऑफिसर होते हैं, तो काफ़ी अनुभव होता है, वो बोले। आर्मी चीफ को हर छोटे ऑपरेशन पे बात करने की जरूरत नहीं है। I don't think he should speak. मैं समझता हूं उन्होंने बिल्कुल सही किया।
आखिर में वैद साहब, पाँच अगस्त 2019 के बाद जम्मू कश्मीर में हालात नॉर्मल रहे, नहीं बिगड़े। क्या आप समझते हैं कि यही वजह है जिस वजह से पाकिस्तान अब कोशिश कर रहा है अलग अलग तरीकों से, चाहे वो पुंछ के हालात हों या कश्मीर के हालात हों, कि किसी तरीके से हालात को बिगाड़ा जाए यहाँ पर?
इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, है ही पाकिस्तान को बुखलाहट हो गई है कि पाँच अगस्त 2019 के बाद हालात बिगड़े क्यों नहीं? यहाँ एकदम जो पहले तो कुछ महीने साल एक कोविड का असर रहा, लेकिन पिछले एक साल से डेवलपमेंट वर्क इस तरह से पिकअप हो गया। आपके आईआईटी, आईआईएम, एम्स, आपके मेडिकल कॉलेजेस, टूरिस्ट देखो जुलाई अगस्त सितंबर में साढ़े दस, साढ़े ग्यारह, साढ़े बारह लाख इतने लोग आ रहे हैं, होटल में कमरा नहीं है। आपका डेवलपमेंट वर्क, सड़कें, पुल, ये वो धड़ाधड़ काम हो रहा है। आपका जो नई पॉलिसी इंडस्ट्रियल अनाउंस की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, पूरे भारत से सारे इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं वो इंटरेस्ट दिखा रहे हैं जम्मू कश्मीर में इन्वेस्टमेंट करने का। अब अगर ये सारी चीज़ें होने लगी, उधर से पंचायत इलेक्शंस हो गई, उस तीस हज़ार लोग इलेक्ट हो गए, तो ये सारी हरकत जो यूनियन गवर्नमेंट करवा रही है, अगर सारा यूथ इसी में लग गया तो पाकिस्तान की गेम कौन चलाएगा? पाकिस्तान की पत्थरबाजी कौन करेगा? वो जो बच्चों को गुमराह करके टेररिस्ट बनाते हैं वो कहाँ, उन, उनकी फैक्ट्री तो बंद हो गई। तो पाकिस्तान आर्मी और आईएसआई जो पिछले इतने सालों से, तीस चालीस सालों से जो टेररिज्म चला रहे हैं, उनकी दुकानदारी तो बंद हो गई। तो उनको तो ये डू और डाई सिचुएशन है। आप देखें जो इनको मार रहे हैं लेबर को, इसीलिए मार रहे हैं कि ये जो जितने काम है रुक जाएं। हालांकि उसका असर आम कश्मीरी पर होगा, क्योंकि वहां का जम्मू कश्मीर में सारा काम बाहर की लेबर के, सेब तक उतारने का काम, उस सेब को पेटियों में डालने का काम बाहर की लेबर करती है। तो आम आदमी को सबसे ज्यादा तकलीफ होगी। ये बात कश्मीर के हर आदमी को समझनी चाहिए और उनको ही इन टेररिस्टों को पकड़वाना चाहिए। और मुझे कोई शक नहीं है कि वो पुलिस की मदद करेंगे और इनको पकड़वाएंगे। इसी तरीके से ये सारी बुखलाहट है और उसी का ये कारण है। ये जो पुंछ में ये, अ, किया गया है, ये, ये उसी नीयत से किया गया है कि किसी तरह से ऐसे एक्शंस किए जाएं ताकि जो नैरेटिव है उसको बदला जाए कि हालात बेहतर हो गए, वो दिखाना है कि हालात खराब हो गए, ये उसको दिखाना है। और ऑलरेडी कुछ, कुछ पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स आने शुरू हो गए कि देखो जी हालात बिल्कुल बिगड़ गए। और पहले उन्होंने ये भी नैरेटिव दिया कि कश्मीर का डेमोग्राफिक बदल दिया। कौन सी डेमोग्राफी बदली मुझे बताइए? दो साल में कौन बाहर से गया और उसने कश्मीर में सेटलमेंट की? हाँ, लोग बिजनेस करना चाहते हैं, बट लोग वहाँ डेमोग्राफी बदलने के लिए कोई भी आना नहीं चाहता। कौन आना चाहता है? तो ये इस उस नैरेटिव को सपोर्ट करने की, ताकि कश्मीर जो, जो माइनॉरिटीज हैं उनको वापस सेटलमेंट करने की भारत की सरकार कोशिश ना करे, उसको करने के लिए ये माइनॉरिटीज को टारगेट, सिखों को, हिंदुओं को, पंडितों को, इनको टारगेट किया जा रहा है। तो ये, ये सारा आ, उनको लगा। और आप जैसे मैंने पिछली बार भी कहा था, आईएसआई चीफ की चेंज भी हुई है, तो उसके बाद उन्होंने रणनीति बदली है। वो यहाँ डू और डाई सिचुएशन दुनिया को कश्मीर को न्यूज़ में रखना चाहते हैं, इसको मुद्दे को दोबारा, उनको लगा ये मुद्दा ही हाथ से निकल गया, तो इसको वो पूरा दोबारा दिखाना चाहते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर वैद हमारे साथ बात करने के लिए, हमें वक्त देने के लिए। आपने साफ तौर पर सुन लिया कि इनका ये कहना है कि आर्मी की समय और सिक्योरिटी फोर्सेस की जो स्ट्रैटेजी है, स्ट्रैटेजी बिल्कुल सही है कि हम नहीं चाहते कि और कोई भी कैजुअलिटी हो। ये चाहते हैं कि इंतज़ार किया जाए, आतंकियों को ड्रॉ आउट किया जाए, लॉजिस्टिकल सपोर्ट उस एरिया में मिलना मुमकिन नहीं है, इंतज़ार करेंगे, सब खत्म हो जाएगा, खाना खत्म हो जाएगा, पानी खत्म हो जाएगा, तो आतंकियों को भी वहाँ से निकाला जाएगा। वहीं आर्मी जिस तरीके से ऑपरेशन कर रही है, दिन ज़्यादा ज़रूर लग सकते हैं, लेकिन एंड में देखने को यही मिलेगा कि आतंकियों को न्यूट्रलाइज जब कर दिया जाएगा तो नंबर भी पता चल जाएगा कि आखिर आतंकी इन पुंछ के जंगलों में थे कितने।